विग बोस के हर एक सीजन में ये बात हमेशा ही देखनी को मिलती है कि सल्मान खान घर वालों की कुछ परसनल चीज़े होती है जो घर के बाहर होती है उन्हें अक्सर क्लियर करते पर दिखाई देते हैं और अब इस सीजन में उन्हों ने कविता और अभिनव के बीच में जो कुछ भी चला उसे लेकर क्लियरिफिकीशन का एक मौका दिया गया जब रुबेना अभिनव के आमने सामने आये कविता कोशिक और उनके हस्बन रॉनित और यहां पर उन दोरों के बीच में एलिगेशन और अभिनव कोशिक जो कुछ भी बाते बोलेगा तो मैं चुप तो नहीं बैठने वाला रॉनित ने कहा कि तुम ही कैसे लगता है कि मैं चुप पैट जाओंगा मैं भी मेरी बीडी की रेस्पेक्ट करता हूं उससे प्यार करता हूं और कोई भी अगर कुछ भी उल्टा सीथा करेगा तो मैं उसे छोड़ो गा नहीं हूँ इस पर अभिनव ने कहा कि यह जो कुछ भी तुमने किया है नहीं चीज़े इस पर मैं लीगली एक्शन लेने वाला हूं और इस तरीके से रूबीना इन सब चीजों को सुनकर काफी जादा अपसेट होती है अभिनव कहते हैं कि यही चीज़े है न तो मुझे वो मैसेज़े अभी दिखाओ जब भी अगर तुम्हें यही है न यहीं कि मैंने यह सब चीज़े की हैं मैंने कभी ऐसा नहीं किया और तुम्हें जूटे एलिगेशन लगारा बंद करो माहुल काफी जादा गर्मा गर्मी वाला गहमा गहमी वाला रुबिना दलायक एमोशनल आखों से आसू तो वही घरबाले भी सकते में होते हैं कि भाई विग्वोस के घर में यह वो क्या रहा है विग्वोस सीजन 14 से जुड़ी हर एक अपडेट हर एक खबर कटलेस अंजीन अंग देखा सबसे पहरे जानने के लिए चैनल के साथ बनी रही चैनल को सब्सक्राइब कर लिए धर्यवाद